बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको 10 साल के बच्चे की कमीज़ की पट्टियाँ और बैन cutting करने का तरीका और उसे चिपकाने का मुकम्मल तरीका बताऊंगी। सबसे पहले मैं बैन की cutting करूंगी। बैन के लिए मैंने जेंट्स बुकरम पर तेरह इंच के फासले पे निशान लगाया। अब इसे मैं फ़ोल्ड कर लेती हूँ। ये हमने इसे सीधा फ़ोल्ड किया। अब इसकी मैं दोबारा मेजरमेंट करके आपको दिखाती हूँ। तेरह इंच का हमने हाफ़ किया तो वो हमारे पास बना साढ़े छः इंच। ये देखें साढ़े छः इंच पे उसी तरह मैंने निशान लगा लिया। इसके बाद अब मैं इसमें चौड़ाई का नाप लूँगी। चौड़ाई के लिए मैंने डेढ़ इंच का निशान लगाया। इसी तरह दूसरी साइड पे भी डेढ़ इंच का निशान लगा लूँगी। अब इन दोनों निशानों को बिल्कुल सीधा मिला लूँगी। ये एक लाइन ड्रा कर ली है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे जो कोनों वाली साइड है वहाँ से आधा इंच ऊपर एक निशान लगाती हूँ और इसको अरेब में इस तरह इसकी शेप बनाऊंगी। इसके बाद जो हमारी जुड़ी हुई साइड है उसके ऊपर से भी आधा इंच का निशान लगाया और इस तरह बैन के कोने से उसके सेंटर तक ये निशान बना लूँगी। ये बैन हल्का सा रेप में होगा। अब मैं इन लाइनों के ऊपर से cutting कर लूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। मेरे चैनल पे नए आने वाले सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ लगे बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब देखें यहाँ से मैंने आधा इंच अंदर की तरफ निशान लगाया बैन की ऊपर वाली साइड पे और इसे तिरछा करके मिला दिया। अब इसी लाइन के ऊपर से मैं cutting करूँगी। ये जो निशान हमने लगाया है ये बैन को शेप देने के लिए है। इससे बैन की शेप अच्छी आती है। आप ये लास्ट में लगाएं। ये हमारे बैन की cutting हो गई है। इसके बाद मैं आपको कमीज़ की पट्टियाँ cutting करने का तरीका बताती हूँ।
मैंने कट बैंड लगाना है, उसके लिए पट्टियों को भी हल्का सा कट लगाऊंगी। ये पट्टी की सीधी साइड है, पट्टी की सीधी साइड मैंने ऊपर रखी। दूसरी पट्टी की भी सीधी साइड को मैं पहली पट्टी की सीधी साइड के साथ मिला लूँगी। दोनों की चिपकने वाली साइड एक साथ मिली होंगी। अब दोनों पट्टियों को पकड़कर ये देखें, इस तरह से थोड़ी सी जगह छोड़कर सिलाई के लिए बाकी को मैं यहाँ से कट कर दूँगी। ये पट्टियों की cutting हो गई है। ये देखें, पट्टियाँ बनने के बाद इस तरह एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगी। अब मैं आपको पट्टियाँ चिपकाने का तरीका बताती हूँ। सबसे पहले जिस कपड़े पर हमने पट्टियाँ चिपकानी हैं उसे इस्त्री कर लेंगे ताकि उसके बल वगैरह निकल जाएं। इसके बाद इस कपड़े पर मैं पट्टी की जो चिपकने वाली साइड है वो कपड़े की तरफ करके इसे रखूँगी। एक साइड से मैंने आधा इंच कपड़ा छोड़ा है, ये कपड़ा सिलाई के अंदर आएगा। अब मैं इसे अच्छे से इस्त्री कर लूँगी ताकि हमारी पट्टी चिपक जाए। बुकरम वाली साइड से इस्त्री करने के बाद मैं इसे दूसरी साइड से भी इस्त्री करूँगी। ये देखें, इस तरह कपड़े को उलट कर इसकी दूसरी साइड पे भी इस्त्री करूँगी। पट्टियाँ आप अच्छे से चिपकाया करें क्योंकि एक दो बार धुलने के बाद अक्सर पट्टियाँ कपड़ा छोड़ देती हैं, उससे कपड़ा बहुत रफ़ लगता है। ये देखें, पट्टी चिपक गई है। अब मैं इसे दोबारा उल्टा करके रखूँगी और इस साइड पे पानी का छिड़काव करूँगी और एक बार दोबारा फिर इस्त्री करूँगी। अगर हम पानी का छिड़काव करके पट्टियाँ लगाएं तो ये पट्टियाँ बहुत अच्छी बनती हैं और धुलने के बाद बुकरम कपड़ा नहीं छोड़ती। अब मैं इसे जो सिलाई वाली साइड है उस साइड को इस्त्री की मदद से मोड़ लूँगी ताकि हमें पट्टी लगाते हुए आसानी हो। इसे अच्छे से प्रेस करके मोड़ लेती हूँ। अब इसी तरह कपड़े की दूसरी साइड को भी इस्त्री की मदद से मोड़ लूँगी।
ये आप इस तरीके से लाजमी से मोड़ा करें क्योंकि इसकी एक क्रीज़ बन जाती है और ये बिल्कुल सेट आती है। इसे अच्छे से प्रेस करने के बाद अब मैं सिलाई का कपड़ा छोड़कर, ये देखें ये पट्टी की खुली साइड है और ये साइड हमारी कमीज़ के साथ जुड़ेगी। तो यहाँ से मैं सिलाई के लिए आधा इंच कपड़ा छोड़कर काट लेती हूँ। अब इसे भी अंदर की तरफ फोल्ड करके इस्त्री कर लूँगी। ये देखें इस तरह ये दोनों साइड बराबर होंगी। इसे अच्छे से इस्त्री कर लेना है। वीडियो आपको समझ आ रही है तो लाइक ज़रूर करें। अच्छे से इसे प्रेस कर लिया। ये देखिए हमारी पट्टी बिल्कुल तैयार है। इसी तरह मैं कमीज़ की दूसरी पट्टी भी तैयार करूँगी। ये जो कपड़े पे किनारी होती है आप इसे उतार दिया करें और जो इस तरह cutting के दौरान पीस बचते हैं उन पे पट्टियाँ चिपका लिया करें। इससे कपड़े की भी बचत होती है और ये फालतू पीस ज़ाया होने से बच जाते हैं। कमीज़ की दो पट्टियाँ होती हैं, एक बटन वाली और एक काज वाली। जो बटन वाली पट्टी होती है वो थोड़ी बारीक होती है और जो काज वाली पट्टी होती है वो थोड़ी सी चौड़ाई में होती है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हमने पहली पट्टी चिपकाई है, ये दूसरी पट्टी भी उसी तरह चिपकाएंगे। पहले बुकरम की साइड से इसे इस्त्री किया और इसके बाद हम इसे दूसरी साइड से इस्त्री करेंगे। अच्छे से इस्त्री करने के बाद कपड़े वाली साइड पे पानी का छिड़काव करेंगे और एक बार फिर इस्त्री करेंगे ताकि हमारी पट्टी अच्छे से कपड़े के साथ चिपक जाए। ये बहुत ही ज़बरदस्त आइडिया है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप इस तरह से अगर पट्टियाँ चिपकाएंगे तो वो कभी भी ख़राब नहीं होंगी। अक्सर हम दर्जी से जब सूट सिलाई करवाते हैं तो वो भी एक दो बार धोने के बाद बाजू के कफ या फिर बैन वगैरह या कॉलर जो भी हैं ये कपड़ा छोड़ देते हैं। अगर इसी तरह कपड़े पे पानी का छिड़काव करके इसे सेट किया जाए तो ये कभी भी ख़राब नहीं होती और कफ कॉलर वगैरह रफ़ नहीं होते, ना ही पट्टियाँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त आइडिया है, आप इस पे अमल ज़रूर करें। ये मैंने दोनों पट्टियाँ इसी तरह चिपका ली हैं। अब मैं आपको बैन चिपकाने का तरीका बताऊंगी।
ये देखिए, सबसे पहले मैंने कपड़े को इस्त्री किया ताकि इसके बल वगैरह निकल जाएं। इसके बाद बैन को कपड़े के ऊपर सेट करना है। इस तरह से हम कपड़े के ऊपर सेट करेंगे कि जो नीचे वाली इसकी साइड है उस साइड से सिलाई के लिए कपड़ा बच जाए और बैन की जो ऊपर वाली साइड है उस साइड पे कपड़ा ज़्यादा बचे, क्योंकि हमने इसे फोल्ड करके भी सिलाई लगानी है ताकि कपड़ा बैन की दूसरी साइड पे भी आ जाए। ये देखिए, इसकी जो नीचे वाली साइड है यहाँ से मैं आधा इंच कपड़ा छोड़कर काट देती हूँ। ये कपड़ा आप हमेशा आधा इंच ही काटा करें। अगर आप इससे कम काटेंगे तो वो कपड़ा सिलाई के अंदर अच्छे से नहीं आएगा और सिलाई में से कपड़ा निकल जाएगा। ये बैन को भी उसी तरह हमने पानी का छिड़काव करके इस पे इस्त्री करना है। अब इसका ये जो सिलाई वाला कपड़ा है इसे इस्त्री की मदद से मोड़ देती हूँ। ये अच्छे से कपड़ा सेट करने के बाद यहाँ से देखें, मैंने इस तरह एक बार फिर इस्त्री की मदद से कपड़े को फोल्ड किया और यहाँ से मैं काट देती हूँ। ये यहाँ से आप तवज्जो से देखें वीडियो को। सिलाई के लिए आधा इंच कपड़ा छोड़कर यहाँ से मैं cutting करूँगी, क्योंकि ये वाला पीस भी सिलाई के अंदर आएगा। ये हमारा बैंड तैयार है। अब मैं आपको कमीज़ के बाजू को पट्टी लगाने का तरीका बताऊंगी। इसके लिए सबसे पहले हमने कमीज़ के बाजू को इस्त्री कर लेना है। ये देखिए, ये मेरे पास कमीज़ का बाजू है। बाजू के ऊपर तकरीबन डेढ़ इंच कपड़ा छोड़कर फोल्डिंग के लिए यहाँ पर सीधी बुकरम रख के मैं इसे इस्त्री की मदद से चिपका लूँगी। कपड़ा आप फोल्ड करके देख सकते हैं कि फोल्डिंग में कितना कपड़ा आएगा। इसी तरह हम गरम इस्त्री की मदद से इसे चिपका लेंगे। बुकरम वाली साइड से इस्त्री करने के बाद मैं इसे दूसरी साइड से भी इस्त्री करूँगी। इसे अच्छे से इस्त्री करने के बाद अब मैं इस पर पानी का छिड़काव करूँगी ताकि हमारी पट्टी मजबूती के साथ चिपकी रहे।
पानी का छिड़काव करने के बाद इसे दोबारा इस्त्री किया। अब देखिए मैं इसकी फोल्डिंग करती हूँ। इस्त्री की मदद से कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करके यहाँ पे क्रीज़ बनाई और इसे दोबारा अंदर की तरफ फोल्ड किया ताकि हमारी सिलाई आसानी से लग सके। कपड़ा अच्छे से अंदर फोल्ड किया करें ताकि सिलाई लगने के बाद कपड़ा बाहर ना निकले और सिलाई ख़राब ना हो। इस तरह हम ये बाजू की पट्टी बना लेंगे। ये देखिए हमारे बाजू की पट्टी तैयार है। अब सेम इसी तरीके से मैं दूसरे बाजू की पट्टी भी चिपका लूँगी। हमारे कमीज़ की तमाम पट्टियाँ, बैन और बाजू की पट्टियाँ बिल्कुल रेडी हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। इस तरह की बहुत सारी वीडियोस मैंने आपके साथ शेयर की हैं। आप वीडियो को मुकम्मल वॉच किया करें, कोई भी पार्ट स्किप ना किया करें। अगर आप वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आएगी। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। अगर आप इनके अलावा मज़ीद कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस तरह की मैं और वीडियोस आपके साथ शेयर करती रहूँगी। दुआओं में याद रखिएगा। मिलेंगे हम और नई वीडियोस के साथ। मेरी तरफ से आप सबको अल्लाह हाफिज़।